गहराई से सोचो, आपकी जिंदगी का कोच कौन है? Anita Alvarez अमेरिका की एक पेशेवर तैराक है जो वर्ल्ड चैंपियनशिप के दौरान परफॉर्म करने के लिए स्विमिंग पूल में जैसे ही छलांग लगाई, वो छलांग लगाते ही पानी के अंदर बेहोश हो गई। जहां पूरी भीड़ सिर्फ जीत और हार के बारे में सोच रही थी, वहीं उसकी कोच एंड्रिया ने जब देखा कि अनीता एक नियत समय से ज्यादा देर तक पानी के अंदर है। एंड्रिया पल भर के लिए सब कुछ भूल गई कि वर्ल्ड चैंपियनशिप प्रतियोगिता चल रही है। एक पल भी व्यर्थ ना करते हुए एंड्रिया चलती प्रतियोगिता के बीच में ही स्विमिंग पूल में छलांग लगा दी। वहां मौजूद हजारों लोग कुछ समझ पाते तब तक एंड्रिया पानी के अंदर अनीता के पास थी। एंड्रिया ने देखा कि अनीता स्विमिंग पूल में पानी के अंदर बेहोश पड़ी है। ऐसी हालत में ना हाथ पैर चला सकती ना मदद मांग सकती। एंड्रिया ने अनीता को जैसे बाहर निकाला, मौजूद हजारों लोग सन्न रह गए। एंड्रिया ने अनीता को तो बचा लिया, लेकिन हम सबकी जिंदगी में बहुत बड़ा सवाल छोड़ गई। इस दुनिया में ना जाने कितने लोग हम सबकी जिंदगी से जुड़े हैं, कितनों से रोज मिलते भी होंगे। जो इंसान हर किसी से अपने मन की बात नहीं कह पाता कि असल जिंदगी में वह भी कहीं डूब रहा है, वह भी किसी तकलीफ से गुजर रहा है, वह भी किसी बात को लेकर जिंदगी से परेशान हो रहा है, लेकिन बता नहीं पा रहा है। जब इंसान किसी को अपने मन की व्यथा, अपनी परेशानी नहीं बता पाता तो मानसिक तनाव इतना बढ़ जाता है कि वह खुद को पूरी दुनिया से अलग कर लेता है, सबकी नजरों से दूर एकांत में खुद को चारदीवारी में कैद कर लेता है। ये वक्त ऐसा होता है कि तब इंसान डूब रहा होता है, उसका मोह खत्म हो चुका होता है, ना किसी से बातचीत ना किसी से मिलना जुलना। ये स्थिति इंसान के लिए सबसे खतरनाक होती है। जब इंसान अपने डूबने के दौर से गुजर रहा होता है, तब बाकी सब दर्शकों की भांति अपनी जिंदगी में व्यस्त होते हैं। किसी को ख्याल ना होता कि एक इंसान किसी बड़ी परेशानी में है। अगर इंसान कुछ दिन के लिए गायब हो जाए तो पहले तो लोगों को ख्याल नहीं आएगा, अगर कुछ को आ भी जाए तो लोग यही सोचेंगे, पहले कितनी बात होती थी अब वो बदल गया है, या फिर उसे घमंड हो गया है, या अब तो बड़ा आदमी बन गया है इसलिए बात नहीं करता। जब वो बात नहीं करता तो हम क्यों करें? या फिर ये सोच लेते हैं कि अब दिखाई ना देता तो वो अपनी जिंदगी में मस्त है इसलिए नहीं दिखाई देता।
अनीता पेशेवर तैराक होते हुए डूब सकती है तो कोई भी अपनी जिंदगी में बुरे दौर से गुजर सकता है, ये समझना जरूरी है। लेकिन उन लोगों से हटकर कोई एक इंसान ऐसा भी होगा जो आपकी मनोस्थिति तुरंत भांप लेगा, उसे बिना कुछ बताए सब पता चल जाएगा, आपकी जिंदगी के हर पहलू पर हमेशा नजर रखेगा, थोड़ा सा भी परेशान हुए वो आपकी परेशानी आकर पूछने लगेगा, आपके बिहेवियर को पहचान लेगा, आपको हौसला देगा, आपको सकारात्मक बनाएगा और एंड्रिया की तरह कोच बनकर आपकी जिंदगी को बचा लेगा। हम सबको ऐसे कोच की जरूरत पड़ती है। ऐसा कोच कोई भी हो सकता है, आपका भाई, बहन, माँ, बाप, आपका कोई दोस्त, आपका कोई हितैषी, आपका कोई रिश्तेदार, कोई भी जो बिना बताए आपके भावों को पढ़ ले और तुरंत एक्शन ले। गहराई से सोचो आपकी जिंदगी का कोच कौन है।